नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे केतु देवता का ये जो तुला राशि में गोचर हो रहा है वो वृषभ राशि के जो जातक है, जिन लोगों की जन्म कुंडली के लग्न में दो नंबर लिखा है या चंद्रमा दो नंबर राशि में बैठा है या उनका जो नामाक्षर है, जो जन्म नामाक्षर है, वो कहीं ना कहीं वृषभ राशि दो नंबर राशि को सिग्निफिकेट करता है। तो इसका मतलब है कि आपके लिए केतु का गोचर छठे घर में हो रहा है, यानी कि रोग, ऋण और शत्रुओं के घर में हो रहा है, नौकरी के घर में हो रहा है, कहीं ना कहीं तनाव के घर में भी हो रहा है, यानी कि इनसे संबंधित जुड़े हुए परिणाम आपको मिलेंगे। अब क्या परिणाम मिलेंगे उन सबका भी चर्चा करते हैं। साथ में हम इसका फलादेश कैसे करेंगे, क्योंकि देखिए हर व्यक्ति जीवन में अलग अलग उम्र और अलग अलग पड़ाव और अलग अलग शैली में रहता है, तो उसको किस तरह के परिणाम मिलेंगे वो दिखाएंगे आपकी जन्म कुंडली में चल रही दशा और अंतर्दशा। साथ में आपको ये देखना है कि आपकी जो वृषभ राशि है इसके लिए शुभ ग्रह कौन कौन से हैं। देखिए जैसे कि वृषभ राशि में सबसे शुभ ग्रह आपका होता है शुक्र, उसके बाद आपका हो गया आपका यहाँ पे सूर्य, बुध और दूसरा है शनि, और आपका यहाँ पे ये जो ग्रह हैं बाकी जैसे कि चंद्रमा, मंगल और आपका गुरु, ये तीन ग्रह यहाँ पे थोड़े से अशुभता दिखाते हैं। गुरु यहाँ पे थोड़ा सा सम भी है लेकिन आठवें घर का मालिक है, इसलिए अशुभ ही माना जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या समझना है कि अगर हमें इन ग्रहों की दशा अंतर्दशा चल रही है तो हमें बुरे परिणाम मिलेंगे, क्योंकि केतु और राहु क्या है, छाया ग्रह है। तो जैसी ही इनके ऊपर छाया वैसे ही परिणाम मिलेंगे। जैसे कि आप अगर पेड़ के नीचे खड़े हो तो ठंडी छाया लग रही है तो अच्छे लाभ है, अगर आप पेड़ के नीचे नहीं खड़े हो, गर्म धूप लग रही है तो आपको वैसे ही धूप गर्मी लगेगी। तो आपको क्या देखना है कि दशा अंतर्दशा। तो आपने यहाँ पे देखा कि भाई शुक्र में बुध चल रहा है, शुक्र लग्नेश है, दसवें घर में बैठा है, बहुत अच्छा है। आपकी कुंडली में भी आप देखिए कि शुक्र अगर लग्नेश है, क्योंकि वृषभ राशि के लिए लग्नेश है और वो अगर अच्छा बैठा है तो एक प्लस पॉइंट है। और बुध जो है वो यहाँ पे पंचमेश है, वो भी अगर अच्छा बैठा है तो आप ये माने कि भाई मेरे लिए तो अच्छा समय चल रहा है। अब मुझे केतु जो है वो क्या करेगा, छठे घर में आया हुआ अचानक नौकरी लगाएगा, अचानक नौकरी में प्रमोशन करेगा। आपका कोई वाद विवाद चल रहा है, कोई कोर्ट केस मुकदमा चल रहा है तो उसमें आपको छुटकारा मिलेगा। आपके ऊपर कोई ऋण है तो उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। आपके ऊपर कोई ऋण से संबंधित कोई कोर्ट केस हो रखा है या कोई बैंक से कोई वार्तालाप हो रखी है तो वहां पे उससे भी आपको लाभ होने का योग बन रहा है। क्योंकि आप यहाँ पे समझिए कि सारा कुछ अशुभ ही नहीं है छठे घर में, शुभ भी है। अशुभता में भी चीजें हैं, जैसे कि अशुभ है, मान लीजिए कि अशुभ दशा है, जैसे मंगल की दशा है, चंद्रमा की दशा है, गुरु की दशा है, तो क्या होता है कि छठा आठवां बारहवां घर एक्टिव हो जाते हैं तो फिर अशुभ परिणाम है। जैसे मान लीजिए कि मंगल में आपका गुरु चलेगा तो मंगल अशुभ ग्रह है, सातवें घर को बारहवें घर से जोड़ता है, फिर आपका आठवें घर का परिणाम, तो यहाँ पे क्या होगा, सात आठ और बारह यानी कि एक्सीडेंट होने का योग बन जाएगा, तनाव होने का, लड़ाई झगड़ा होने का, गुस्सा होने का योग। तो ऐसे में जातक के ऊपर कोर्ट केस होने के योग ज्यादा से ज्यादा बनेंगे। साथ में यहाँ पे यहाँ पे छोटी मोटी बीमारियां वो भी परेशान करेंगी। तो क्या क्या तकलीफें हो सकती है कि छुपे हुए दुश्मन तकलीफें दे सकते हैं और उसको कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा सकते हैं। बेहद दर्दनाक बीमारियां होने के योग बन सकती हैं।
और जातक अगर ये अपने जीवन में बुरे कर्म कर रहा है तो उसको उसके परिणाम भी बुरे होने के योग बन सकते हैं। तंत्र मंत्र का प्रयोग हो सकता है जातक के शरीर के ऊपर, जातक के मन के ऊपर, उससे मानसिक परेशानी, शारीरिक परेशानी आ सकती है। वैवाहिक जीवन तहस नहस हो सकता है, तलाक होने का योग बन सकता है, क्योंकि छठे घर जो है वो सातवें का बारहवां है, तो वैवाहिक जीवन में तनाव होना, क्योंकि जैसे ही जातक तंत्र मंत्र में फंस गया तो उसका वैवाहिक जीवन खराब हो सकता है। बीमारी की सही जानकारी होने के बाद भी जातक को सही इलाज नहीं मिलता है। जैसे कई बार हमें पता है कि भाई ये बीमारी हो गई लेकिन हमारे पास धन नहीं है, वो ऐसे डॉक्टर नहीं आ रहे हैं, तो हमें उससे भी प्रताड़ित होना पड़ सकता है। कोर्ट केस कचहरी में असफलताएं, हमें पता है कि हमारा केस मजबूत है, फिर भी लोग हमें जो हैं वो झूठे कहीं ना कहीं सबूतों के ऊपर हमें कहीं ना कहीं प्रताड़ित करके हमें परेशान कर सकते हैं। नौकरी में हमेशा ही ऊंचे तबके के लोग हमें हमें अपने अधिकार के नीचे दबाएंगे, हमारा शोषण करेंगे और हमें जो है वो पीड़ित करेंगे। साथ में बीमारी में ऑपरेशन के भी योग आते हैं, कहीं ना कहीं हमारी कोई बीमारी है तो वहाँ पे ऑपरेशन काट छांट होने के भी योग आते हैं। इस तरह के अशुभ परिणाम मिलने के योग बनते हैं। तो आपको यहाँ पे अपनी दशा अंतर्दशा को देखना है और देखना है कि मेरी शुभ है तो मैंने जो शुभ परिणाम बताए हैं वो लाभ हो सकते हैं, अशुभ दशाएं हैं तो अशुभ परिणाम होने के योग बनेंगे। अब इसके उपाय क्या करें? देखिए, सबसे बड़ा उपाय होता है इसका कि अगर आपको अशुभ परिणाम मिल रहे हैं तो दान पुण्य करें। जैसे कि इसमें अगर आप किसी मंदिर में दान करते हो तो भगवान शिव जी के मंदिर में या दुर्गा माता के मंदिर में जो है, जैसे शिवलिंग के ऊपर अगर आप कोई भी नवग्रहों में से कोई भी ग्रह की कोई भी वस्तु दान करते हो तो उसका आपको बहुत अच्छा लाभ मिलता है। जैसे कि केतु के लिए काले और सफेद तिल, इनको आप जो है, या काले पुष्प, उनको आप अगर शिवलिंग पे चढ़ा के जल चढ़ाते हो तो आपको यहाँ पे लाभ होने का योग बनता है। दूसरा कि अगर आप सात तरह के अनाज, सप्तधान्य या फिर जो है वो खाने की कोई भी वस्तुएं जो भी हो, वो अगर आप लूले लंगड़े लोगों को, कुष्ठ रोगियों को, विकलांग लोगों को अगर देते हो तो आपको लाभ मिलेगा। और अगर आप कपड़ों में, जैसे कि दो रंग के कपड़े हैं, जैसे कि काला और सफ़ेद है, या धूम्र वर्ण का कोई वस्त्र है, उसको अगर आप इस तरह के जो लोग हैं जो केतु से संबंधित है, जैसे कि लूले लंगड़े अपाहिज, इस तरह के लोगों को आप देते हो, कुष्ठ रोगी भी है, उन लोगों को देते हो तो लाभ होगा। दुर्गा माता के मंदिर में, क्योंकि केतु तुला राशि में गोचर कर रहा है, तो तुला राशि का मतलब है कि दुर्गा माता, यानी कि शुक्र की राशि है, तो लक्ष्मी भी हो सकती है और दुर्गा भी हो सकती है। तो उसके मंदिर में और शुक्रवार के दिन ही दान करें तो लाभ होगा। उसके मंदिर में कपूर दान करने से भी लाभ होता है। दूसरा कि हम यहाँ पे अपने शरीर के ऊपर कुछ सोने का आए जो सामान है, जैसे जैसे अंगूठी है, चेन है, या फिर छोटा मोटा हनुमान जी है या ओम है या दुर्गा माता है, वो पहनने से हमें लाभ मिलेगा।
अब इसके अगर शुभ परिणाम मिल रहे हैं तो अब अशुभ परिणामों में आप जो है इसका केतु का कवच स्त्रोत भी जाप कर सकते हो, गणेश जी की पूजा कर सकते हो, भगवान मत्स्य की पूजा कर सकते हो, और केतु के जो संपूर्ण बीज मंत्र है सत्रह हजार ओम स्त्राम स्त्रीम स्त्रोम से केतु नमः, इसका संकल्प सहित जाप करें, लाभ होगा। अब इसका अगर अच्छा लाभ मिल रहा है कि भाई केतु आने के बाद आपको कोर्ट के मुकदमों में लाभ हो रहा है, नौकरी में बहुत अच्छा लाभ हो रहा है, तो आप केतु का आयतन लहसुनिया डाल सकते हो, जबरदस्त लाभ देगा, बहुत अच्छा लाभ देगा और आपका जीवन बदल देगा। ये उपाय आप इस तरह से करिए, आपको लाभ होगा। केतु के लिए गणेश जी के मंदिर जाइए, अशुभ है तो भी जाइए, अशुभ है तो भी जाइए, मंदिर जाके लड्डू का भोग लगाएं, गायों को जो है वो आप हरी घास का दान करें, उससे भी आपको लाभ होगा। तो ये सारे उपाय करने से आपको जो है अत्यधिक लाभ रहेगा। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।